कोई भी चीज हो, आप ये तो सोचिए कि आप ये जो कर रहे हैं ये क्यों कर रहे हैं। कुछ भी हो जाए, कोई भी चीज हो इस संसार के अंदर, आप अपने आप को मत खोइए।
दया का, प्रेम का जो संदेश आप पहुंचाना चाहते हैं वो बहुत ज़रूरी है।
अपने आप को जानो इसलिए जरूरी है ताकि आपको पता लगे कि आपके अंदर दया की खान है।
जो अपने जीवित रहने के लिए भी बहुत ही संघर्ष कर रहा है, क्या वो भी शांति महसूस कर सकता है?
आज हमारे साथ ऐसे शख्स हैं जो कहते हैं शांति संभव है। Ready to roll?
हम धर्म की बात नहीं करते हैं, हम कर्म की बात नहीं करते हैं, हम विचारने की बात करते हैं। अपने आप को जानो, और अगर अपने आप को जानने में आपको मदद चाहिए तो मैं आपकी मदद कर सकता हूं। जिस दिन आपने श्वास लिया आप सक्सेसफुल। मैं मनुष्य हूं और ये मैंने पहली चीज समझी है। अगर आप शांत हैं तो फिर वो शांति बाहर भी आएगी। आपका प्यार आपके अंदर है, आपकी खुशी आपके अंदर है। ये संदेश मेरे से बड़ा है, इसलिए लोग मेरे संदेश को पहचाने बजाय मेरे चेहरे को। आपके अंदर हिम्मत है, उसको आगे लाइए। बात है, क्या आपने अपना संतुलन खो दिया या नहीं खोया? समय युवाओं का ही नहीं है, सबका है। यह है शांति की दवाई। अपने आप को जानो, शांति खुद आपके जीवन में आएगी।
प्रेम जी, अगर आज के दौर में हम देखें तो हमारे देश भारत में अन्य देशों की तुलना में बड़ी युवा आबादी है।
यहाँ पर यूँ कहें कि पैंसठ प्रतिशत जनता जो है उनकी आयु 35 वर्ष से कम है और आज के समय में सोशल मीडिया और टेक्नोलॉजी का ऐसा असर पड़ रहा है, इन्होंने हमारे जीवन पर, खास करके युवाओं के मन मस्तिष्क पर, जीवन पर, विचारों पर ऐसा प्रभाव डाला है कि युवाओं के जीवन जीने की गति या उनकी रफ्तार बहुत तेज़ हो गई है। युवा अशांत से हो जा रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो टेक्नोलॉजी है, क्या हमें एक बेहतर ज़िंदगी दे सकती है? क्या हमें ज़्यादा सुख दे सकती है जीवन में? आपकी क्या सोच है?
अभी मैं हिंदुस्तान आने से पहले जापान में था और मेरी मुलाकात एक प्रोफेसर से हुई जो वहाँ के बहुत माने वे प्रोफेसर प्रोफेसर हैं जापान में, और उनसे मैं 2016 में भी मिला था और एक मैगज़ीन में हमारा इंटरव्यू भी है दोनों का ही।
जी जी।
तो हुआ ये कि वो पहले कैमरा में काम करते थे, तो उन उन्होंने सोचा कि मैं नए नए कैमरों का आविष्कार करूँगा तो लोगों के जीवन में खुशी आएगी, फोटो खींचेंगे लोग और उनको अच्छा लगेगा।
हम्म हम्म। जी।
तो उन्होंने देखा कि जब लोग कैमरा उनका ख़रीदते थे तो एक दो दिन तो काफ़ी खुशी रहती थी, उसके बाद फिर वही बात, सब लोग निराश और सब लोग अपना फ्रस्ट्रेटेड और जो कुछ भी होता है मनुष्य के साथ। तो उन्होंने कहा कि कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे कि सचमुच में मनुष्य के जीवन में खुशी आए।
हम्म।
अच्छा, तो वो टेक्नोलॉजी में तो है ही वो, तो उन्होंने सोचा कि रोबोट्स बनाने चाहिए,
जी।
ऐसी चीज़ जो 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 मनुष्य का काम वो खुद कर ले, रोबोट कर ले।
मनुष्यों के इशारे पर काम चलेगा।
हाँ बिल्कुल।
जी।
तो उन्होंने रोबोट्स पे काम करना शुरू किया। जब रोबोट्स पे काम करना शुरू किया तो उनका ध्यान और गया लोगों की तरफ। तब उन्होंने देखा कि ये रोबोट्स भी जो क्या कहते हैं लोगों के जीवन के अंदर खुशी नहीं ला सकते हैं, तो क्या ऐसी चीज़ है जो लोगों के जीवन के अंदर खुशी ला सके।
जी। हम्म।
तो एक देखिए हमारे जीवन के अंदर और जो पर्टिकुलरली जो युवा लोग हैं उनके dreams हैं, उनके सपने हैं, वो अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं और उसी के पीछे लगे हुए हैं। और अगर टेक्नोलॉजी उनकी मदद करती है उन सपनों को पूरा करने के लिए तो वह टेक्नोलॉजी के पीछे लगने के लिए तैयार है।
जी जी।
ठीक है, सब कुछ ठीक है। मेरा एक प्रश्न है छोटा सा,
जी।
ये आपके सपने आए कहाँ से? ये आपके हैं या किसी ने आपके दिमाग में डाले हैं?
बिल्कुल।
देखिए, दो तरह की बातें होती हैं जो हम जिस जैसे चीज़ों को पकड़ते हैं अपने जीवन के अंदर। एक तो वो चीज़ होती है जो हम रट लगा करके हमको पढ़ाई जाती है, जैसे एक, दो, तीन।
जी।
अब एक का क्या मतलब हुआ? एक क्या, उसको एक को एक क्यों कहते हैं?
कोई हमको नहीं समझा सकता।
जी जी जी, ये चली आ रही है तो उसको हम रटते चले जा रहे हैं।
हाँ, रटते चले जा रहे हैं। एक तो होता है रट करके सीखना और एक होता है अनुभव से सीखना।
हम्म। जी बिल्कुल।
अब इसका मैं उदाहरण देता हूँ ये कि जब आपकी, जब आप छोटे थे, आपकी माँ ने बहुत बार कहा होगा कि ये मत छुओ, ये गर्म है।
हाँ जी बिल्कुल।
इसका ये मतलब कि हमने वो नहीं छुआ। <laughs> छुआ, क्योंकि तभी समझे, क्योंकि उससे पहले तो रट की बात थी, मत ये मत करो, ये मत करो, ये मत करो, ये मत करो।
<laughs> जब छुआ तभी तभी समझे। <laughs>
तो सपने बचपन में डाले जाते हैं, तू बड़ा होगा, तू ये करेगा, तू वो करेगा, तू पढ़ लिख, इससे तू और पैसे कमाएगा,
हम्म हम्म हम्म।
और हम लग जाते हैं और यही रट लगी हुई है, अब ये करना है, अब वो करना है, अब वो करना है, अब वो करना है, वो करना है। परंतु हमारा अपना सपना क्या है?
हाँ।
और अगर देखा जाए तो हमारा सभी का एक ही सपना है और बहुत सरल सपना है कि हमारे जीवन में सुकून हो,
हम्म। खुशहाल जिंदगी हो,
खुशहाल जिंदगी हो, जैसी भी हो खुशहाल जिंदगी हो। और ये हम भूल जाते हैं, ये हम भूल जाते हैं।
तो क्या करें, आज के दौर में टेक्नोलॉजी भी एक ज़रूरत सी हो गई है, ज़रूरी भी है, नहीं तो हम पीछे रह जाएंगे कहीं ना कहीं।
देखिए, टेक्नोलॉजी एक गुड्डे की तरह है। अब गुड्डे को आप बैठा सकते हैं, उसको चला सकते हैं, उसको ये कर सकते हैं, वो कर, पर वो करेगा वही जो आप उसको करेंगे। जो आप जिस जैसा अगर उसको बैठाएंगे तो वो बैठ जाएगा, उसको खड़ा करेंगे तो खड़ा हो जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो टेक्नोलॉजी में लोग समझते हैं कि टेक्नोलॉजी हमको ड्राइव कर रही है और दरअसल में हम टेक्नोलॉजी को ड्राइव कर रहे हैं।
जी जी, ये डिफरेंस है।
डिफरेंस तो ये हमेशा ही रहेगा। ये तो एक समय था कि जब कार का आविष्कार हुआ तो लोगों ने कहा ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगी क्योंकि ये घोड़ों को बिदकाती है और घोड़े बिदकते हैं तो इधर उधर भागते हैं, तो कैसे ये किस काम की चीज़ है।
हम्म हम्म हम्म।
परंतु आज घोड़े नहीं रहे रोडों पे, कारें हैं, है ना।
कार्स आ गए।
तो यही होता रहता है कि हम ये समझते हैं कि टेक्नोलॉजी हमको चला रही है और दरअसल में हम टेक्नोलॉजी को चला रहे हैं। तो हम सोचते हैं कि क्योंकि टेक्नोलॉजी हमको चला रही है तो हम उसके गुलाम बन गए, अब जो हो रहा है उसके पीछे हम लग गए। परंतु हम ये कभी नहीं सोचते हैं कि मेरा जो समय है वो कहाँ जा रहा है। अगर आप विदेश में, और मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में भी यही बात है कि अगर आप इमरजेंसी रूम्स में जाएं तो एक तरह का एक्सीडेंट जो इमरजेंसी रूम में ट्रीट होता है आजकल वो ज़्यादा बढ़ गया है, और वो है लोगों का खंबे से टकराना।
जी।
अब वो क्यों बढ़ा है? क्योंकि वो रोड पे चलते हुए ये कर रहे हैं और ध्यान नहीं दे रहे हैं कहाँ जा रहे हैं और घड़क।
जी। <laughs> जी, बिल्कुल सही।
तो इसका मतलब ये हुआ कि आप सोच रहे हैं कि आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जो जरूरी है।
हम्म।
वो क्यों जरूरी है ये आपको पता नहीं, पर क्योंकि आपके सारे दोस्त कर रहे हैं।
पता नहीं है।
तो मैं सबसे पहले तो ये लोगों से कहता हूं कि कोई भी चीज़ हो, आप ये तो सोचिए कि आप ये जो कर रहे हैं ये क्यों कर रहे हैं। पर ये सिर्फ टेक्नोलॉजी के लिए नहीं है, हर एक बात में, हर एक बात में, हर बात में।
ये हर हर क्षेत्र, हर बात में। जी।
और हम नहीं कभी सोच रहे हैं, जो युवा हैं ये लगे हुए हैं, चल रहे हैं, पर इनको मालूम नहीं कि कहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, दिशा क्या है ये।
कहाँ जा रहे हैं,
क्योंकि एक समय था ये सब सोशल सोशल मीडिया नहीं था, अब है।
नहीं थे। जी।
और हो सकता है कि अगले 10 साल में, 15 साल में कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आए जो सोशल मीडिया को भी सुपरसीड कर दे। देखिए, जो टेक्नोलॉजी मनुष्य की नीड को पूरा करने के लिए है और मनुष्य को मालूम है कि वो कौन सी उनकी नीड है, कौन सी उनकी चाहत है जिसको वो पूरा करेगी, वो बात अलग है। परंतु वो टेक्नोलॉजी जिसका ना सिर है और ना पैर है और लोग लगे हुए हैं,
उसको उसके बारे में सोचना चाहिए,
उसके बारे में कम से कम दो बार सोचना चाहिए उससे पहले कि उसके पीछे लगे।
उसके इस्तेमाल से पहले मतलब दो बार कम से कम ज़रूर सोचना चाहिए। और टेक्नोलॉजी मतलब आप आप उसको ड्राइव कीजिए, ना कि टेक्नोलॉजी आप पर हावी हो।
बिल्कुल बिल्कुल कंट्रोल आपका होना चाहिए, टेक्नोलॉजी का नहीं।
ये युवाओं को आप कहना चाहते हैं। बिल्कुल।
और अपने आप को मत खोइए आप, कुछ भी हो जाए, कोई भी चीज हो इस संसार के अंदर, आप अपने आप को मत खोइए।
एक और बात है कि जैसे जो सुखी संपन्न है वो भी और पाने चाहता है, वो भी दुखी है, वो भी अशांत है, लेकिन क्या शांति की का जो महसूस करना हम जिसे कहते हैं, वो जो बहुत गरीब है, जो अपने जीवित रहने के लिए भी बहुत ही संघर्ष कर रहा है, क्या वो भी शांति महसूस कर सकता है?
मैं कबीर दास जी की बात कहता हूं आपसे, भीखा भूखा कोई नहीं, भीखा भूखा कोई नहीं, सबकी गठड़ी लाल, गठड़ी खोलना भूल गए, इस विधि बहे कंगाल।
जी। जी।
तो गरीब, क्योंकि गरीब को गरीब कौन कह रहा है?
जी जी जी, ये तो समाज में हम ही लोगों ने बांटा है।
स, जो अमीर है वो कह रहा है गरीब है,
जी जी,
और जब गरीब अमीर को देखता है तब कह रहा है कि मैं गरीब हूं, क्योंकि ये लाइन किसने बनाई हुई है समाज के अंदर?
हाँ,
ये भी मनुष्य, ये सभी मनुष्य की लीला है, लीला है, सही, ये उनकी लीला है, और उन्हीं को नहीं मालूम कि वो क्या लीला कर रहे हैं और क्या लीला खेल रहे हैं।
सब मनुष्य के ही देन है जी, लीला है।
गरीब किसने बनाया? गरीब किसने बनाया? देखिए, जब जमीन में से सोना निकाला जाता है,
हम्म हम्म
जब जमीन में से मनुष्य सोना निकालता है तो उसका पैसा देता है,
हम्म, बिल्कुल।
वो तो निकालता है, वो तो जब पृथ्वी बनी तब वो सोना वहां पहुंच गया था, तो तो बना बनाया है। परंतु जो रईस हैं वो उस सोने को लेंगे, और सोने की कीमत कौन लगाता है? मनुष्य लगाता है। बनाने वाले ने तो लगाई नहीं, प्रकृति ने तो लगाई नहीं कि सोने के खान के अंदर लिखा हुआ है कि हाँ अगर आओगे तो तुमको 20 करोड़ देने पड़ेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
जब इस धरती से धान उपजता है या भिंडी की, भिंडी का पेड़ भिंडी देता है, या भिंडी का पौधा भिंडी देता है, या टमाटर का पौधा टमाटर देता है, तो वो तो कुछ मांगता नहीं है, वो तो प्रकृति ही पैदा करती है। परंतु मनुष्य है कि कहता नहीं ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरे मेरे। अब जब पृथ्वी बनी ये तो था नहीं कि ये तेरा खेत है ना, बाद में किसी ने खरीदा। तो ये सारी चीज़ें मनुष्य की बनाई हुई हैं, और ये सारी चीज़ें जो बनाई हुई हैं मनुष्य ने, इसी के कारण गरीब हैं, इसी के कारण अमीर हैं, इसी के कारण भूखे हुए हैं लोग। भूखे जो हैं, अब उनको भूखा होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना क्या अनाज उपाया जाता है, जो उगता है, उससे सबकी भूख मिटाई जा सकती है।
नहीं, ये जो संघर्षरत जो हैं,
हाँ, ये
उनके लिए क्या आप विशेष रूप से कहना चाहेंगे?
नहीं, सबसे बड़ी बात यह है कि जो अगर, अगर मनुष्य के पास, अगर मनुष्य अपने में संतुष्ट है तो फिर लड़ाई करने की उसको जरूरत नहीं।
मतलब कम आय भी है लेकिन उसमें खुश है,
खुश, क्योंकि उसकी जो नीड है, जो उसकी असली नीड है, हाँ, जो उसकी आवश्यकता है वो पूरी हो रही।
मूलभूत जो आवश्यकताएं हैं। जी
जब वो पूरी नहीं होती हैं तब उसको सबसे ज़्यादा गरीबी का एहसास होता है, सबसे ज़्यादा।
जी
क्योंकि देखिए, मैंने देखा है, मैं अफ्रीका में भी जाता हूँ, वहाँ मैंने देखा है बच्चे हैं, उनके पैरों में जूते नहीं हैं, उनके कपड़े सारे फटे हुए हैं, उनके बाल बिखरे हुए हैं, परंतु फिर भी उनके चेहरे पे यहाँ से लेके यहाँ तक मुस्कान है, और एक बाइसाइकिल का जो चक्का है उसको लेकर के वो खेल रहे हैं और उनको खूब आनंद आ रहा है।
क्योंकि जब तक उसकी ज़रूरतें, जो असली आवश्यकताएं उसकी जब तक पूरी होंगी, वो आनंद ले सकता है। परंतु जब भूख लगेगी उसको, तब वो मुस्कान नहीं रहेगी, तब आंसू निकलेंगे। और उसकी भूख का कारण क्या है? तो सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि ये जो कुछ है ये मनुष्य का बनाया हुआ है। ये मनुष्य को अपने को कोसने की जरूरत नहीं है कि मैं गरीब क्यों हूँ ना, ये भी मनुष्य का बनाया हुआ है। और जब तक हम इस बात को नहीं समझेंगे, हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमारी सोसाइटी का जो फैब्रिक है, जो ये कपड़ा है हमारी सोसाइटी का, ये फटने लगेगा। और आज फट रहा है, ये फट रहा है, क्योंकि जो इसको बांधे हुए है वो है शांति। और अगर हमारे जीवन के अंदर शांति हम नहीं है तो हर एक चीज़ अलग होने लगेगी, फैमिलीज अलग होने लगेंगी, लोग अलग होने लगेंगे, और हो रहे हैं।
और वो हो रहे हैं आजकल। आपने एक बहुत ही अच्छा मानवीय संस्थान खोला है रांची में और साथ ही साथ बहुत ही अत्यंत सुंदर जन भोजन सुविधा की भी स्थापना की है। इसके पीछे आपकी क्या सोच है?
देखिए, बहुत साल पहले मैं यहाँ आया, तो यहाँ जब मैं आया तो मैंने देखा कि बच्चे जो हैं यहाँ बहुत ही गरीब हैं। और मैंने पूछा कि पढ़ते नहीं हैं क्या? कहा हाँ, पढ़ने की कोशिश करते हैं, परंतु इनको बेचारों को खाने के लिए इनके माँ बाप के पास नहीं है, इनको छोड़ दिया जाता है कि तुम जाओ और कहीं से अपना गुजारा करो। तो मैंने कहा फिर कैसे गुजारा करते हैं? तो उन्होंने कहा कि ये इन्होंने सीख लिया है कि जो चूहा होता है वो अपने घोंसले में खाना इकट्ठा करता है, और ये कैसे घोंसले को तोड़ करके और चूहे के खाना, जो चूहे ने खाना इकट्ठा किया है उसको खाते हैं।
अच्छा।
मैंने कहा कि यहाँ ऐसी दिशा है तो फिर ये तो खराब बात है।
हम्म।
तो मैंने कई लोगों से पूछा, मैंने ऐसा यहाँ क्या कर सकते हैं हम जिससे यहाँ के समाज का, यहाँ के लोगों का भला हो। तो उन्होंने कहा जी अस्पताल खोलिए। मैंने नहीं नहीं, अस्पताल तो बहुत बड़ी बात होती है, कोई सिंपल चीज़ हो, कोई साधारण सी चीज़ हो जिसको हम कर सकें। तो लोगों ने कहा स्कूल खोल दीजिए। मैंने कहा स्कूल तो यहाँ बहुत है, तो पर जा नहीं सकते बच्चे क्योंकि उन, उनके माँ बाप खाना उनका प्रबंध नहीं कर सकते, तो मैंने कहा ऐसा करते हैं कि इनके खाने का प्रबंध करते हैं।
सक्षम नहीं है।
तो हमने जन भोजन का प्रबंध किया।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जैसे ही प्रबंध किया तो हमने कहा देखो हम नहीं चलाएंगे, तो सब प्रधानों को हमने बुलाया, इस क्षेत्र के जो प्रधान हैं उनको बुलाया कि भाई हम तुम्हारे लिए ये करने जा रहे हैं और ये तुम्हारी जिम्मेवारी है कि इसमें कौन आएगा, कौन इसमें हिस्सा नहीं लेगा, ये हम नहीं डिसाइड करेंगे।
हाँ, हाँ। अच्छा। जी, जी, जी।
तो उन्होंने डिसाइड किया, उन्होंने इसका निर्णय लिया और बच्चे आना शुरू हो गए। हमने कहा नहीं, हम सिर्फ खाना ही नहीं देना चाहते हैं, कुछ बेसिक छोटी-छोटी बातें हैं जो हम बच्चों को सिखाना चाहते हैं।
जी।
तो गोसलखाने बनवाए। ये तो आज क्या कहते हैं कोशिश हो रही है कि हिंदुस्तान भर में भरे, हाँ, परंतु उसी समय और हॉल के बाहर जहाँ वो खाने के लिए जाते हैं वहाँ बाहर नलके लगवाए कि नहीं पहले आओ, हाथ धो और फिर अंदर जा सकोगे।
स्वच्छ भारत अभियान। जी।
तो मैंने देखा कि पहले तो बच्चों को ये था कि ये क्या हो रहा है, है ना?
क्या हो रहा है? <laughs>
तो आए तो उनको नहीं था, फिर कई बच्चे ही उन अब एक दूसरे को कहते नहीं तूने हाथ नहीं धोए, तू जा हाथ धो। तो हाथ धोना शुरू किया, फिर अंदर गए तो सब साफ सुथरा, और उसको हम चाहते थे कि उसका इंटरनेशनल स्टैंडर्ड हो सफाई का, और खाना ऐसा मिले उनको जिसके वो आदी हैं खाने के।
जी। अच्छा।
तो सब्जी, भात, दाल, ये उनके लिए इन चीज़ों का प्रबंध हुआ और उनको बड़ा पसंद आया। काफ़ी है, और अगर एक थाली अगर उनकी उनको अभी भी भूख है तो फिर जा कर के और ले सकते हैं, और भी ले सकते हैं।
अच्छा, और भी ले सकते हैं।
तो उनको बड़ा अच्छा लगा। तो छोटे-छोटे बच्चे भी आने लगे, बहुत, हाँ आने लगे।
तो अभी काफ़ी बच्चे आने लगे हैं इसमें।
और उसके बाद हुआ क्या कि पहली बार एक तो बच्चों का स्वस्थ बदल गया
अच्छा।
और जो उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो बढ़ने लगी।
कुपोषण इस क्षेत्र की बहुत बड़ी समस्या है।
हाँ, और खाना साफ सुथरा था, पानी साफ सुथरा था, और हाथ धोने का वो आदत उन लोगों में डाल उनको हो गई।
जी। आ-, आदत हो गई उनको। जी।
और पहली बार बिना स्कूल खोले पहली बार वो हाई अपने स्कूल से ग्रेजुएट होके हाई स्कूल और यूनिवर्सिटीज़ में जाने लगे।
क्या बात।
अच्छा, अब फैमिली के लिए, उनके परिवार के लिए, क्योंकि वो बच्चा या वहाँ जाके खा रहा था, एक समय का जो भोजन का जो भी पैसा होता है वो फैमिली के लिए बचने लगा, क्योंकि मुफ्त में उनको वहाँ मिल रहा था।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। एक टाइम का भोजन तो मिल रहा है।
हाँ, तो जब वो बचने लगा तो उनकी उनकी परिवार की जो व्यवस्था है वो भी बढ़िया होने लगी।
जी। आर्थिक स्थिति सुधरने लगी।
तो उससे हुआ कि क्राइम रेट, जो चोरी की रेट है, वो कम हो गई।
तो चोरी की रेट कम हो गई, बच्चे ज़्यादा स्वस्थ हो गए और क्या कहते हैं, और यूनिवर्सिटीज़ में पहली बार जाने लगे। तो ये मैं बहुत ही मेरे को गर्व है इस जन भोजन का, क्योंकि जन भोजन यहाँ भी है, धादिंग नेपाल में भी है और गाना अफ्रीका में भी है, और और भी हम बनाना चाहते हैं ताकि और, क्योंकि हमने देखा है कि समाज पे इस छोटी सी चीज़ का कितना बड़ा असर होता है,
सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है वो है कि दूसरों के, जिस जो भी आपका संदेश हमने सुना, मैंने भी सुना भी, तो दूसरों के अंदर दया का, प्रेम का जो संदेश आप पहुंचाना चाहते हैं वो बहुत ज़रूरी है। और आप क्या समझते हैं कि ये दो दोनों गुण हैं वो कितना ज़रूरी है हमारे लिए?
बहुत ही ज़रूरी है। इसीलिए जो जो चीज़ देखिए, हमारे अंदर गुस्सा भी है और दया भी है, दोनों ही है। हमारे अंदर क्या कहते हैं, ज्ञान भी है और अज्ञान भी है, और हमारे अंदर दया है, पर उसको हम उभरने का मौका नहीं देते।
नहीं देते हैं,
अपने आप को जानो इसलिए जरूरी है ताकि आपको पता लगे कि आपके अंदर दया की खान है,
जिसको हम पहचान नहीं पा रहे हैं।
जिसको, क्योंकि खुद को नहीं जानते हैं क्या है, मैं कौन हूं नहीं जानते हैं। जब नहीं जानते हैं तो ये नहीं मालूम कि मेरे पास क्या-क्या है, मेरे औजार क्या हैं। इस लड़ाई को लड़ने के लिए जो मैं अपने जीवन की लड़ाई को समझ रहा हूं, मेरे पास पहले ही क्या-क्या औजार हैं। क्योंकि लोग तो ये है कि नहीं, हमको तो सरेंडर कर देना चाहिए, हमको तो पहले ही अपने, हमारे पास कुछ नहीं है लड़ने के लिए। हैं, आपके पास ज्ञान है लड़ने के लिए, आपके पास इस अंधेरे को दूर करने के लिए आपके हृदय के अंदर प्रकाश है। जो कुछ भी आपको चाहिए वो आपके अंदर है, परंतु अगर आप अपने को नहीं जानते हैं तो आपको नहीं मालूम कि आपके पास क्या है।
बहुत अच्छी बात आपने बताई कि सबसे बड़ी बात है कि खुद को जानना बहुत ज़रूरी है। हमारे अंदर की क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या गुण हैं, उसको जानकर ही अपने जीवन में हमें आगे कदम बढ़ाते रहना चाहिए। तो बहुत अच्छी जानकारी आपने दी है। फिर से एक बार हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। नमस्कार।
नमस्कार।